Hello friends, welcome back to mansistudychannel। दोस्तों आज है 20 अप्रैल 2024 और 20 अप्रैल 2024 से रिलेटेड करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी करंट अफेयर्स में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जाम में आप लोग करंट अफेयर्स से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम हॉल में पूछे जाते हैं आप उन सभी टाइप के क्वेश्चन का आंसर बहुत आसानी से दे पाएंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, फिनटेक फर्म भारत पे ने किसे पूर्णकालिक मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है? Who has been appointed as the full time chief executive officer by fintech firm Bharat Pay? First option है सुहेल समीर को, सेकंड ऑप्शन है नलिन नेगी को, थर्ड ऑप्शन है राजीव सिन्हा को या फोर्थ ऑप्शन है रवि सिंह को। बताइएगा दोस्तों फिनटेक फर्म भारत पे ने किसे पूर्णकालिक मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Nalin Negi ji को। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। फिनटेक फर्म भारत पे ने अपने अंतरिम सीईओ और मुख्य वित्तीय अधिकारी नलिन नेगी को पूर्णकालिक मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में पदोन्नत किया है। जनवरी 2023 में तत्कालीन सीईओ सुहेल समीर के पद से हटने के बाद नेगी को अंतरिम सीईओ का प्रभार दिया गया था। 28 वर्षों से अधिक के अनुभव के साथ नेगी साल 2022 में भारत पे में शामिल हुए थे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, सिविल सेवा परीक्षा 2023 में प्रथम स्थान किसने प्राप्त किया है? Who stood first in the civil service examination 2023? First option है अनिमेश प्रधान ने, सेकेंड ऑप्शन है आदित्य श्रीवास्तव ने, थर्ड ऑप्शन है डोनरू अनन्या रेड्डी ने या फोर्थ ऑप्शन है पीके सिद्धार्थ रामकुमार ने।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, सिविल सेवा परीक्षा 2023 में प्रथम स्थान किसने प्राप्त किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, Aditya Srivastava ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। यूपीएससी ने 16 अप्रैल 2024 को सिविल सेवा परीक्षा के नतीजे घोषित किए। आदित्य श्रीवास्तव ने पहला स्थान हासिल किया। उसके बाद अनिमेष प्रधान दूसरे स्थान पर और डोनरू अनन्या रेड्डी तीसरे स्थान पर रहे। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने क्वांटम टेक्नोलॉजी में सहयोग के लिए किसके साथ समझौता किया है? With whom has Bharat Electronics Limited signed an agreement for cooperation in quantum technology? First option है आईआईटी वाराणसी, सेकेंड ऑप्शन है आईआईटी मुंबई, थर्ड ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली या फोर्थ ऑप्शन है आईआईटी मंडी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने क्वांटम टेक्नोलॉजी में सहयोग के लिए किसके साथ समझौता किया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number D, IIT Mandi ने। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। Navratna defence PSU Bharat Electronics Limited ने सेमीकंडक्टर, क्वांटम टेक्नोलॉजी और ड्रोन के क्षेत्रों में अनुसंधान में सहयोग के लिए आईआईटी मंडी हिमाचल प्रदेश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। बीईएल एक भारत सरकार के स्वामित्व वाली एरोस्पेस और रक्षा इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आईपीएल इतिहास में सबसे बड़े टीम स्कोर का अपना ही रिकॉर्ड किस टीम ने तोड़ा है? Which team broke its own record of the highest team score in IPL history? First option है सनराइजर्स हैदराबाद ने, सेकेंड ऑप्शन है दिल्ली कैपिटल्स ने, थर्ड ऑप्शन है रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु ने या फोर्थ ऑप्शन है चेन्नई सुपर किंग्स ने। बताइएगा फ्रेंड्स, आईपीएल इतिहास में सबसे बड़े टीम स्कोर का अपना ही रिकॉर्ड किस टीम ने तोड़ा है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number A, Sunrisers Hyderabad ने। चलिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। सनराइजर्स हैदराबाद ने आईपीएल इतिहास में सबसे बड़े टीम स्कोर का अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के खिलाफ दो सौ सतासी दो सौ सतासी बटे तीन का स्कोर बनाया, जो एक नया रिकॉर्ड टोटल है। इसी सीजन हैदराबाद ने मुंबई इंडियंस के खिलाफ दो सौ सतहत्तर तीन विकेट के नुकसान पर यह रिकॉर्ड बनाया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, हाइब्रिड पिच तकनीकी का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम कौन सा है? Which is the first stadium in the India to use hybrid pitch technology? First option है नरेंद्र मोदी स्टेडियम, सेकेंड ऑप्शन है वानखेड़े, थर्ड ऑप्शन है धर्मशाला या फोर्थ ऑप्शन है सवाई मानसिंह। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, हाइब्रिड पिच तकनीकी का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम कौन सा है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी धर्मशाला। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन क्रिकेट में तकनीकी का उपयोग करने में हमेशा आगे रहा है। इसी कड़ी में एचपीसीए ने अपनी अभ्यास सुविधाओं में हाइब्रिड पिच तकनीकी का उपयोग शुरू कर दिया है। धर्मशाला में पहली बार हाइब्रिड पिच इंस्टॉलेशन भारतीय क्रिकेट को नई ऊंचाइयों पर ले जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की एमडी कौन है जिन्हें दूसरे पाँच साल के कार्यकाल के लिए चुना गया? Who is the MD of International Monetary Fund who has elected for the second five year term? First option है सौम्या स्वामीनाथन, सेकेंड ऑप्शन है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा, थर्ड ऑप्शन है गीता गोपीनाथ या फोर्थ ऑप्शन है अंशुला कांत। बताइएगा फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की एमडी कौन है जिन्हें दूसरी पाँच साल के कार्यकाल के लिए चुना गया है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Kristalina Georgieva है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने 1 अक्टूबर 2024 से शुरू होने वाले दूसरे पाँच साल के कार्यकाल के लिए क्रिस्टालिना जॉर्जीवा को प्रबंध निर्देशक के रूप में फिर से नियुक्त किया है। बुल्गारिया की क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने 2019 से आईएमएफ की एमडी के रूप में कार्यरत हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, बाएं हाथ के महान स्पिनर डेरेक अंडरवुड का निधन हो गया, वह किस देश से संबंधित थे? Great left arm spinner Derek Underwood passed away, he belong to which country? First option है इंग्लैंड, सेकेंड ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, थर्ड ऑप्शन है साउथ अफ्रीका, फोर्थ ऑप्शन है न्यूजीलैंड। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, बाएं हाथ के महान स्पिनर डेरेक अंडरवुड का निधन हो गया, वह किस देश से संबंधित थे? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, इंग्लैंड से संबंधित थे। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। इंग्लैंड के लिए सर्वाधिक विकेट लेने वाले बाएं हाथ के स्पिनर डेरेक अंडरवुड का निधन हो गया है। इन्होंने इंग्लैंड के लिए छियासी टेस्ट मैच में दो सौ सत्तानवे विकेट लिए थे। छह सौ छिहत्तर फर्स्ट क्लास क्रिकेट में अंडरवुड ने दो हज़ार चार सौ पैंसठ विकेट लिए थे। अंडरवुड ने साल 2008 में मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया और 2009 में उन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, आईएमएफ के अप्रैल 2020 पूर्वानुमान के अनुसार वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए भारत का संशोधित जीडीपी विकास अनुमान क्या है? As per IMF April 2020 forecast, what is the revised GDP growth projection of India for the financial year 2024 to 2025? First option है 6.5%, सेकेंड ऑप्शन है 6.8%, थर्ड ऑप्शन है 7.0% या फोर्थ ऑप्शन है 6.2%।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी 6.8%। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने 16 अप्रैल 2024 को वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद के विकास अनुमान को बढ़ाकर 6.8% कर दिया, जो इसके पिछले पूर्वानुमान 6.5% से अधिक है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, 15 अप्रैल 2024 को नई दिल्ली में आतंकवाद से मुकाबले पर भारत फ्रांस संयुक्त कार्य समूह की 16वीं बैठक के दौरान मुख्य विषयों पर क्या चर्चा हुई है? What were the main topics discussed during the sixteenth meeting of the India France joint working group on counter terrorism in New Delhi on April 15 to 2024? First option है आर्थिक सहयोग पर, सेकेंड ऑप्शन है जलवायु परिवर्तन पर, थर्ड ऑप्शन है आतंकवाद से निपटने की चुनौतियों पर, या फोर्थ ऑप्शन है अंतरिक्ष अन्वेषण पर। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, आतंकवाद से निपटने की चुनौतियों पर। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। आतंकवाद से मुकाबले पर भारत फ्रांस संयुक्त कार्य समूह की 16वीं बैठक 15 अप्रैल 2024 को नई दिल्ली में हुई। चर्चा में भारत विरोधी अलगाववादी गतिविधियों, आतंक के वित्त पोषण, संगठित अपराध और नार्को आतंकवादी नेटवर्क का मुकाबला करने पर भी चर्चा हुई है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, कौन सा देश गंभीर जनसंख्या गिरावट का सामना कर रहा है? संभावित रूप से जनसंख्या गिरावट का अनुभव करने वाला पहला देश बन गया है। Which country is facing severe population decline potentially becoming the first country to experience depopulation? First option है इटली, सेकेंड ऑप्शन है ग्रीस, थर्ड ऑप्शन है जापान या फोर्थ ऑप्शन है साउथ कोरिया।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, कौन सा देश गंभीर जनसंख्या गिरावट का सामना कर रहा है? संभावित रूप से जनसंख्या गिरावट का अनुभव करने वाला पहला देश बन गया है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी, ग्रीस देश बन गया है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ती हैं। ग्रीस गंभीर जनसंख्या गिरावट का सामना कर रहा है, संभवतः जनसंख्या गिरावट का अनुभव करने वाला पहला देश बन गया है। अन्यथा स्वस्थ युवाओं में हृदय विफलता, स्ट्रोक, रक्त के थक्के और कैंसर के कारण मृत्यु दर में वृद्धि हुई है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। एग्जाम के नज़रिए से दोस्तों क्लास बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर क्लास अच्छी लगी और सारे फैक्टों को आप लोगों ने अच्छे से समझा हो तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।